So hello students, welcome to We Make Creators. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपको Amit Bhadana जैसा thumbnail अपने एंड्रॉयड mobile फ़ोन की मदद से पिक्सल लैब में बनाना है तो आप कैसे बना सकते हैं। तो अभी आपकी स्क्रीन के सामने एक thumbnail डिस्प्ले हो रहा होगा। हम लोग ठीक इसी तरीके का thumbnail आज के इस वीडियो में बनाने वाले हैं। तो इस टाइप का thumbnail बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग पिक्सल लैब को ओपन कर लेते हैं। तो पिक्सल लैब को ओपन करने के बाद हम लोग के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाता है। हम लोग यहाँ ऊपर थ्री डॉट में जाते हैं और ये इमेज साइज में जाते हैं और ये इमेज साइज में हम लोग यूट्यूब thumbnail को सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, तो यूट्यूब thumbnail को सेलेक्ट करने के बाद जो ये न्यू टेक्स्ट है हम लोग इसको स्क्रीन के बाहर कर देते हैं। तो इसके बाद हम लोग ये हेक्सागॉन वाले आइकन में जाते हैं और यहाँ इंपोर्ट में जाते हैं और यहाँ इंपोर्ट में मैं एक स्काई के इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ओके, मैंने स्काई के पीएनजी को सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद मैं इसको इस साइड स्क्रॉल करता हूँ। तो इस साइड स्क्रॉल करने के बाद मुझे यहाँ पे कलर फिल्टर्स का ऑप्शन मिलता है। तो मैं कलर फिल्टर्स में जाता हूँ। तो एक कलर फिल्टर्स की मदद से मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से कलर करेक्शन कर सकता हूँ यहाँ से। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सैचुरेशन को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, जिससे ये काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में। फिर यहाँ से हम चाहे तो इसके ब्राइटनेस को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसके ब्राइटनेस को मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ और इसके कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा मैं बढ़ा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दिखने लग गया अब। तो मैं इसको ओके कर देता हूँ। फिर इसके बाद मैं और पी एन जीज़ वगैरह को यहाँ से इंपोर्ट कर लूँगा। अभी इसको अनसेलेक्ट कर लेते हैं हम लोग। तो इसको अनसेलेक्ट करने के बाद हम लोग को यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। हम लोग इंपोर्ट में जाके कुछ पीएनजी वगैरह को यहाँ पे यूज़ करेंगे और भी कुछ इमेजेस को यूज़ करेंगे जिसके मदद से thumbnail हम लोग बनाएंगे। तो वो सभी पीएनजीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप सिंपली डिस्क्रिप्शन में जाके उस सभी पीएनजीज को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वो सभी पीएनजीज को डाउनलोड करने के बाद आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए पिक्सल लैब में, जिससे आपका भी एडिटिंग स्किल बढ़ जाए। तो इसके बाद मैं यहाँ इंपोर्ट में जाता हूँ और वो सभी इमेजेस को इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बहुत सारे पीएनजीज को यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया है। तो अभी इस पीएनजीज के मदद से मैं thumbnail को क्रिएट करूँगा। तो इसके लिए सबसे पहले जो पीएनजी मुझे यूज़ में नहीं है उसको मैं लॉक कर देता हूँ यहाँ पे। तो जैसे कि सबसे पहले मुझे हाउस को अरेंज करना है तो इसीलिए मैं सबको यहाँ साइड में ला दूंगा और इसको यहाँ पे लॉक कर दूंगा।
तो दोस्तों अभी आप देख पा रहे हैं ये सारी चीज़ें। अगर आप और भी इससे प्रोफेशनल वे में काम करना चाहते हैं, सिर्फ अपने mobile के थ्रू आप यूट्यूबर्स बन सकते हैं, वीडियो मार्केटिंग कर सकते हैं। अगर आपका छोटा सा बिजनेस है या बड़ा बिजनेस है, उसकी कैंपेनिंग वीडियो मार्केटिंग से कर सकते हैं। तो हमारा नंबर है जहां पे हमारे काउंसलर आपको बताएंगे कि अगर आप स्टूडेंट हैं, प्रोफेशनल्स हैं, बिजनेस है, लाइक बिजनेस ओनर्स हैं, तो किस तरीके से आप अपने बिजनेस को, अपनी स्टडी में पार्ट टाइम अर्निंग्स को, और अगर आप जॉब गोइंग है तो किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं। दिए नंबर पे आप कॉल करेंगे, पूरी डिटेल्स मिल जाएगी हमारे कोर्स के बारे में, जो हमारा एडवांस यूट्यूब मिलियनर कोर्स है और दूसरा हमारा है master in digital marketing and entrepreneurship, जिसे करने के बाद एक सक्सेसफुली डिजिटल वर्ल्ड में आप कदम रख सकते हैं। तो दिए हुए नंबर पर कॉल करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो इसको लॉक करने के लिए हम लोग ये ऊपर लेयर वाले ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ पे सभी लेयर को लॉक कर देते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे सभी लेयर को लॉक कर दिया। इसके बाद जो ये हाउस वाला पीएनजी है मैं इसको यहाँ से एनलार्ज कर देता हूँ।
तो चलिए मैंने इसको एनलार्ज करके कुछ इस तरीके से लगा दिया है। फिर इसके बाद मैं लेयर वाले ऑप्शन में जाता हूँ और इसको लॉक कर देता हूँ। अब जिसका ज़रूरत है मुझे, अब मैं उसको अनलॉक करूँगा, जैसे कि ये वॉल, तो ये वॉल को मैं अनलॉक कर देता हूँ। ओके, तो ये जो वॉल है मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और इसको मैं यहाँ से एनलार्ज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मुझे इसका हाइट इतना रखना है और इसका विथ मैं यहाँ से कुछ इस तरीके से बढ़ा दूंगा। तो इसको मैं थोड़ा सा एनलार्ज करता हूँ, इसका विथ कुछ इस तरीके से बढ़ा देता हूँ। तो ओके, मैं इसको कुछ फिर इस तरीके से सेट कर दूंगा। तो चलिए वॉल सेलेक्ट हो गया। इसके बाद मैं ऊपर लेयर वाले ऑप्शन में जाता हूँ और ये वॉल को भी लॉक कर देता हूँ। फिर इसके बाद मैं ये वॉल के ऊपर जो ग्रास उगा हुआ है उसको मैं सेलेक्ट करूँगा। तो इसके लिए मैं इसको अनलॉक करता हूँ। ओके, तो ये जो ग्रास है मैं इसको सेलेक्ट करके कुछ इस तरीके से ला देता हूँ। ओके, तो अब इसी में ही मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप ये इमेज को पहले इंपोर्ट किए रहते तो कैसा दिखाता। मान लीजिए ये टू फ्रंट में है, अगर ये सामने है तो कुछ इस तरीके से दिखता, और अगर आपको इसको पीछे लेके जाना है तो वो कैसे करेंगे। तो मैं इसको सिंपली सेलेक्ट करूँगा और यहाँ लेयर वाले ऑप्शन में जाऊँगा। तो इसको मैं यहाँ नीचे खींच के वॉल के नीचे ला दूंगा। तो इसके मदद से आप इसको वॉल के पीछे लेके जा सकते हैं। तो ओके, हमने ग्रास को भी अरेंज कर दिया है। फिर इसके बाद मैं इसको लॉक कर दूंगा। ओके, अब इस बार मैं जो कपड़े का पीएनजी है इसको मैं अनलॉक कर देता हूँ। ओके, तो ये जो कपड़ा का पीएनजी है मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। तो इसको मैं कुछ इस तरीके से अरेंज कर देता हूँ। ओके, फिर इसके बाद मैं लेयर में जाता हूँ और इसको लॉक कर देता हूँ। फिर इसके बाद मैं और नीचे जाता हूँ तो ये सिटी का पीएनजी मिलता है मुझे। तो इस सिटी के पीएनजी को मैं भी अनलॉक कर देता हूँ और इसको पीछे सेलेक्ट करता हूँ और इसको थोड़ा सा एनलार्ज कर देता हूँ। तो इसको मैं कुछ इस तरीके से सेट कर देता हूँ पीछे। ओके, तो मैंने इसको और बड़ा नहीं लिया है, मैं चाहे तो इसको और बड़ा ले सकता था, क्योंकि मैंने इसलिए नहीं लिया है क्योंकि मैं यहाँ पे इमेज इंपोर्ट करूँगा तो उसके वजह से वैसे भी बिल्डिंग नहीं दिखेगा, तो मैंने इसको साइड में ही अरेंज कर दिया है। फिर इसके बाद हम लोग को ट्री का पीएनजी मिल जाता है। तो इसके लिए हम लोग फिर से लेयर वाले ऑप्शन में जाते हैं और ये ट्री के पीएनजी को अनलॉक कर देते हैं। ओके, फिर जो ये ट्री का पीएनजी हम लोग इसको थोड़ा सा एनलार्ज करते हैं और इसको थोड़ा कुछ इस तरीके से रोटेट कर देते हैं। तो मैं इसको साइड में लाऊंगा एनलार्ज करके। फिर इसके बाद हम लोग को पीछे बैकग्राउंड में सनसेट लाना है। तो सनसेट का बैकग्राउंड लाने के लिए भी मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। आपको यहाँ शेप्स में जाना है। तो यहाँ शेप्स में मैं सर्कल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने सर्कल को सेलेक्ट कर लिया। ओके, फिर हम लोग नीचे ग्रेडियंट में जाते हैं और यहाँ पे ग्रेडियंट में सेलेक्ट करते हैं और ये प्लस में जाते हैं। तो यहाँ ग्रेडियंट में मैं बता देता हूँ आपको यहाँ ग्रेडियंट कैसे बनाना है। तो सबसे पहले तो यहाँ आपको ऊपर छः ऑप्शन मिलता है, इसमें से आपको चौथा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। ओके, जिससे ये सर्कल पोजीशन में आ जाता है। फिर इसके बाद हम लोग ये वाइट कलर को सेलेक्ट करेंगे और ये कलर में जाएंगे। तो इसका कलर मैं यहाँ से चेंज करके येलो रख देता हूँ। ओके, फिर जो इसका ट्रांसपेरेंसी है इसको मैं फुल रख देता हूँ। फिर इसके बाद मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और इसमें मैं येलो कलर रखता हूँ फिर से। ओके, मैंने इसको येलो रख दिया और इसमें इसका ट्रांसपेरेंसी फुल रहने देता हूँ। फिर इसके बाद जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से करना है। इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और इसको कुछ इस तरीके से इस साइड स्क्रॉल करूँगा। तो आपको भी कुछ इस तरीके से सेट करना है। ओके, फिर इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा एनलार्ज करता हूँ।
ओके, फिर इसके बाद मैं क्या करता हूँ, ये ऊपर लेयर वाले ऑप्शन में जाता हूँ और जो ये वाला लेयर है इसको मैं सबसे नीचे ला लेता हूँ। तो ओके, मैंने इसको सबसे नीचे ला लिया है, पर लेकिन इसको स्काई वाले इमेज के आगे रखना है तो मैं इसको फिर आगे कर देता हूँ। तो ओके, ये आगे हो चुका है। फिर मैं इसको सेलेक्ट करके फिर से एनलार्ज कर देता हूँ थोड़ा सा और। तो इसको मैं पीछे अब कुछ इस तरीके से ला देता हूँ। तो आप देख सकते हैं आपको ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे सनसेट हो रहा है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं बैकग्राउंड thumbnail का। तो मैंने बैकग्राउंड को पूरा अच्छे से तैयार कर लिया है। अब इसके बाद हम लोग टेक्स्ट और इमेजेस को इंपोर्ट करेंगे। तो अभी मैं एक इमेज इंपोर्ट करके बताऊंगा, आप चाहे तो दो तीन इमेज इंपोर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं ये सबको अनसेलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए मैंने इसको अनसेलेक्ट कर लिया। इसके बाद मैं इंपोर्ट में जाता हूँ और अपने एक इमेज को इंपोर्ट कर देता हूँ। तो ओके, मैंने इमेज को इंपोर्ट कर दिया है। इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ आपको इसमें टेक्स्ट कैसे ऐड करना है। तो इसके लिए हम लोग ये ए वाले आइकन में जाते हैं और यहाँ प्लस टेक्स्ट में जाते हैं। तो जो ये न्यू टेक्स्ट है हम लोग इसको डबल टैप करते हैं और यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं बेरोज़गार। तो चलिए मैंने यहाँ पे बेरोज़गार लिख दिया है। इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा एनलार्ज करता हूँ और इसको इस साइड स्क्रॉल करता हूँ। तो इसको इस साइड स्क्रॉल करने के बाद मैं यहाँ फॉन्ट में जाता हूँ और यहाँ पे इसके फॉन्ट में कोई सा भी बोल्ड वाला फॉन्ट रख देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये बोल्ड हो चुका है। ओके, तो ये बोल्ड फॉन्ट को मैं थोड़ा सा और एनलार्ज करता हूँ कुछ इस तरीके से। फिर इसके बाद मैं इसको इस साइड स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे हम लोग को टेक्सचर का ऑप्शन मिलता है। तो मैं टेक्सचर में जाता हूँ और यहाँ पे एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये टेक्सचर वाले इमेज का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैंने ये वाले टेक्सचर को सेलेक्ट कर लिया है। ओके, तो ये टेक्सचर को सेलेक्ट करने के बाद हम लोग को नीचे मिलता है मेंटेन रेशियो का ऑप्शन। तो मैं मेंटेन रेशियो को इनेबल कर देता हूँ। ओके, फिर यहाँ पे आपको स्केल का ऑप्शन मिलता है, आप चाहे तो यहाँ से इसके स्केल को कंट्रोल कर सकते हैं, इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं यहाँ से। तो मैं इसको हंड्रेड तक ही रखता हूँ। ओके, फिर इसके बाद मैं इसको इस साइड स्क्रॉल करता हूँ। तो इसको इस साइड स्क्रॉल करने के बाद हम लोग को यहाँ पे स्ट्रोक का ऑप्शन मिलता है। मैं स्ट्रोक में जाता हूँ और इसके स्ट्रोक को इनेबल कर देता हूँ। तो इसके स्ट्रोक को इनेबल करने के बाद मैं यहाँ नीचे आता हूँ और इसके कलर को ब्लैक रख देता हूँ। ओके, फिर यहाँ पे स्ट्रोक विथ का ऑप्शन मिलता है। तो इसके स्ट्रोक विथ को मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ, लगभग मैं 18 तक रख देता हूँ या 16 रहने देता हूँ। ओके, फिर इसके बाद हम लोग को यहाँ पे शेडो का भी ऑप्शन मिल जाता है। मैं यहाँ पे शेडो को भी इनेबल कर देता हूँ। ओके, तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे शेडो को इनेबल कर दिया। फिर इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ आपको इसको कर्व कैसे करना है। तो इसको कर्व करने के लिए आपको यहाँ साइड में स्क्रॉल करना है। तो इसको साइड में स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे कर्व का ऑप्शन मिलता है। तो हम लोग कर्व में जाते हैं। तो यहाँ से आप इसके बेंडिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके बेंडिंग को मैं इतना रखता हूँ। फिर मान लीजिए आपको इसका साइज़ बढ़ाना है तो क्या करेंगे, हम लोग इसको इस साइड स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे हम लोग को साइज़ का ऑप्शन मिलता है। तो आप चाहे तो इसके साइज़ को एनलार्ज कर सकते हैं। इसको एक बार कर्व करने के बाद आप इसके साइज़ को मैनुअली एडजस्ट नहीं कर सकते पर लेकिन यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसको मैं यहाँ से एनलार्ज कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। ओके, फिर आप चाहे तो इसके शेडो को भी और बढ़ा सकते हैं। तो इसके शेडो को भी मैं बढ़ा देता हूँ और तो इसके शेडो को मैं इतना रहने देता हूँ। ओके, फिर इसके बाद हम लोग एक बार और टेक्स्ट में टैप करते हैं तो यहाँ पे न्यू टेक्स्ट आ जाता है। फिर हम लोग न्यू टेक्स्ट में डबल टैप करते हैं और इस बार हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं बैचलर्स।
तो चलिए हमने यहाँ पे बैचलर्स लिख दिया है। फिर हम लोग इसको इस साइड स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ हम लोग कलर में जाते हैं। तो इसका कलर मैं यहाँ से रेड रख देता हूँ। तो ओके, मैंने इसका कलर रेड रख दिया है। फिर इसके बाद मैं इसको इस साइड स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे हम लोग को फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है। हम लोग फॉन्ट में जाते हैं और इसका फॉन्ट यहाँ से चेंज कर देते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे इसका फॉन्ट चेंज कर दिया है। अब मैं इसको थोड़ा सा एनलार्ज करता हूँ और इसको इस साइड स्क्रॉल करता हूँ। तो इसको इस साइड स्क्रॉल करने के बाद हम लोग को फिर से स्ट्रोक का ऑप्शन मिलता है। हम लोग स्ट्रोक में जाते हैं और इसको इनेबल कर देते हैं। तो इसको इनेबल करने के बाद हम लोग नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करते हैं इसको और इसके वाइट कलर को सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, फिर यहाँ से हम लोग चाहे तो इसके स्ट्रोक विथ को बढ़ा सकते हैं। तो मैं इसका स्ट्रोक विथ इतना रखता हूँ। ओके, फिर आप चाहे तो इसमें शेडो को भी इनेबल कर सकते हैं। मैं शेडो में जाता हूँ और इसको इनेबल कर देता हूँ। तो मैं इसको इतना रखता हूँ, या फिर आप चाहे तो आउटर ग्लो को भी इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे और आपको शेडो देखने मिल जाएगा। ओके, मैं इसको इतना रखता हूँ। तो आप देख सकते हैं बैचलर्स को अनसेलेक्ट करने के बाद इसका एस कटा हुआ दिख रहा है। तो इसको प्रिवेंट करने के लिए हम लोग इसको फिर से सेलेक्ट करते हैं और इसको डबल टैप करते हैं। तो इसको डबल टैप करने के बाद हम लोग स्पेस बटन का यूज़ करते हैं और इसमें एक बार स्पेस डाल देते हैं और बी के पहले भी हम लोग एक बार स्पेस डाल देते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं एस और बी दोनों ही नहीं कटा हुआ दिख रहा है। तो इसको भी हम लोग थोड़ा सा एनलार्ज कर देते हैं और नीचे कुछ इस तरीके से ला देते हैं। फिर इसके बाद हम लोग इसको इस साइड स्क्रॉल करते हैं। तो इसको इस साइड स्क्रॉल करने के बाद हम लोग को फिर से कर्व का ऑप्शन मिलता है। हम लोग फिर से कर्व में जाते हैं और इसके बेंडिंग को यहाँ से बढ़ा देते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके बेंडिंग को बढ़ाने के बाद इसका व्हाइट वाला स्ट्रोक कट जा रहा है। तो ये व्हाइट वाले स्ट्रोक ना कटे इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इसको अभी क्रॉस कर देते हैं और इसको स्ट्रोक में जाते हैं और इसके स्ट्रोक को अनेबल कर देते हैं। तो अभी मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ, ये काफ़ी यूज़फुल है, आप देखिएगा ध्यान से। तो इसको अभी हम लोग इस साइड स्क्रॉल करते हैं, कर्व में जाते हैं और इसको कर्व को इनेबल कर देते हैं और इसके प्लस में बढ़ा के जाके इसको बढ़ा देते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके कर्व को इनेबल कर दिया है यहाँ से। फिर इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ऊपर लेयर वाले ऑप्शन में जाएंगे। तो आपने जो देखा था हमने न्यू टेक्स्ट को स्क्रीन के बाहर कर दिया था, ये वाला हम लोग का इस पार्ट में काम आएगा। तो हम लोग ये टिक वाले ऑप्शन में जाएंगे और ये न्यू टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, फिर इसके बाद जो हम लोग का बैचलर्स वाला टेक्स्ट था हम लोग उसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं और ये दोनों को ये वाले आइकन के मदद से मर्ज कर देते हैं। ओके, तो ये मर्ज हो जाएगा यहाँ से। तो अब इसको मर्ज करने के बाद हम लोग इसमें स्ट्रोक ऐड करेंगे। तो हम लोग हेक्सागोन वाले आइकन में जाते हैं और इसको इस साइड स्क्रॉल करते हैं। तो इसको इस साइड स्क्रॉल करने के बाद हम लोग को यहाँ पे स्ट्रोक का ऑप्शन मिलता है। हम लोग स्ट्रोक में जाके इसके स्ट्रोक को इनेबल कर देते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं स्ट्रोक को इनेबल करने के बाद ये स्ट्रोक कितने अच्छे से यहाँ पे विजिबल हो रहा है। तो इसके स्ट्रोक को मैं लगभग फाइव सिक्स तक ही रखूँगा। तो इसको मैं फाइव सिक्स तक रखता हूँ। ओके, फिर इसको मैं इस साइड स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे मुझे शेडो का ऑप्शन मिलता है। तो इसके शेडो को भी मैं इनेबल कर देता हूँ। तो इसके शेडो को मैं यहाँ फुल रखता हूँ या फिर ट्वेंटी के आसपास। ओके, फिर इसको हम लोग थोड़ा सा एनलार्ज करते हैं या फिर छोटा कर सकते हैं आप चाहे तो। ओके, मैंने यहाँ पे बेरोजगार बैचलर्स लिख दिया है। अब यहाँ पे एपिसोड टू या थ्री लिखेंगे हम लोग। तो यहाँ पे प्लस टेक्स्ट में जाते हैं और यहाँ एपिसोड थ्री लिख देते हैं। तो ये बैचलर्स के स्पेलिंग पे आप मत जाइएगा, गलती से हो गया है स्पेलिंग मिस्टेक। तो ये न्यू टेक्स्ट को हम लोग डबल टैप करते हैं और यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं एपिसोड थ्री।
तो चलिए मैंने यहाँ पे एपिसोड थ्री लिख दिया है। सेम वैसे ही मैं यहाँ पे इसका फॉन्ट चेंज कर दूंगा, इसको इस साइड स्क्रॉल करूँगा, फॉन्ट में जाऊँगा और इसका फॉन्ट यहाँ से चेंज कर दूंगा। तो चलिए मैंने इसका फॉन्ट चेंज कर दिया है। इसके बाद मैं इसमें भी स्ट्रोक वगैरह ऐड कर दूंगा। तो साइड में जाऊँगा, इसके स्ट्रोक में जाऊँगा और इसको इनेबल कर दूंगा। तो यहाँ पे इसका कलर को भी मैं ब्लैक ही रखता हूँ। ओके, ब्लैक है। फिर इसके स्ट्रोक विथ को थोड़ा बढ़ा देते हैं, फिर इसके शेडो को भी इनेबल कर देते हैं। ओके, तो इस तरीके से आप इसमें और एडिटिंग कर सकते हैं। आप चाहे तो शेडो को अनेबल भी कर सकते हैं। तो मैंने शेडो को इसलिए यूज़ किया है क्योंकि इसका जो स्किन है वो दिख रहा है, तो स्किन के साथ ये मैच हो जा रहा था कलर, तो इसीलिए विजिबल नहीं हो रहा था। तो इसके ओरिजिनल thumbnail में Amit Bhadana का टी शर्ट दिख रहा था ब्लैक कलर का, तो इसीलिए उसमें शेडो वगैरह का यूज़ करना नहीं पड़ा। पर हम लोग को शेडो यूज़ करना पड़ेगा अगर आप लाइट कलर यूज़ करते हैं। तो अगर डार्क कलर है तो शेडो को यूज़ करने का कोई ज़रूरत नहीं है, अच्छे से आपका thumbnail बन जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि आप Amit Bhadana जैसा thumbnail अपने एंड्रॉइड mobile फ़ोन की मदद से पिक्सल लैब में कैसे बना सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video.
तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए, और अपनी लाइफ बदलना चाहते हैं तो काउंसलर आपके लिए 24 घंटे बैठे हैं, दिए हुए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं।